नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों, आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Bonus Announce किया है वन इस टू वन के रेशियो से। एंड दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इसके फंडामेंटल्स के बारे में, फाइनेंशियल्स के बारे में, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में एंड साथ ही साथ में कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दूंगा इसी स्टॉक बोनस से जुड़ी हुई। चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Bonus Announce किया है वन इस टू वन के रेशियो से। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसकी कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 445.77% के रिटर्न्स दिए, जो कि एक साल के हिसाब से काफी ज्यादा धमाकेदार रिटर्न्स हैं। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली फोर हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स की तो इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 54 करोड़ की है। इसका जो पीई रेशियो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, सिर्फ 16.96 का है। पीबी रेशियो 4.64 का है। डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, सिर्फ 0.03 का है। एक तरह से आप ये भी कह सकते हो कंपनी यहाँ पे डेट फ्री है। बात करें इसके R O E return on equity की तो 7.31% का, ये थोड़ा सा कम है। ईपीएस की बात करें तो 23.12 का है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 0.51% का है। बुक वैल्यू की बात करें स्टॉक की तो 104.38 रुपीस की एंड फेस वैल्यू यहाँ पे 10 रुपीस की है। ये तो हो गई फंडामेंटल्स की बात। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक के डेटा की। तो 2018 में रेवेन्यू सिर्फ 6 करोड़ का था एंड 2018 के बाद से लगातार बढ़ता गया 2021 तक, जहां 2021 में 10 करोड़ पे पहुंच गया था। बट 2022 के अंदर में रेवेन्यू यहाँ पे 7 करोड़ पे आ चुका है कम होके। आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट की। तो प्रॉफिट 2018 में था 0.46 करोड़ का, 2019 एंड 20 के अंदर में 1 करोड़ पे था एंड 2021 में 0.58 करोड़ हो गया था एंड अभी करंट ईयर 2022 में ये बढ़ करके 0.82 करोड़ पे आ चुका है। आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी की नेटवर्थ की। तो नेटवर्थ 2018 से लेकर 2022 में लगातार बढ़ती आ रही है, जहां 2018 में नेटवर्थ सिर्फ 7 करोड़ की थी, वहीं अभी 2022 के अंदर में 12 करोड़ पे आ चुकी है। तो आइए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सितंबर 2020 के पैटर्न्स की, देन उसे हम लोग कंपेयर करेंगे सितंबर 2022 से। तो सितंबर 2020 के अंदर में प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 59.44% की थी। रिटेल इन्वेस्टर्स के पास बाकी का पूरा स्टेक था जो कि 40.56% का था। Other domestic institutions, foreign institutions and mutual fund houses का स्टेक यहाँ पे 0% का था। आइए अब इसे कंपेयर कर लेते हैं सितंबर से, तो जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है वो एग्जैक्टली सेम है। प्रमोटर्स की होल्डिंग 59.44% की एंड रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग 40.56% की है। Other domestic institutions, foreign institutions and mutual fund houses का स्टेक अभी भी 0% का है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो एवरेज से है because promoters के पास 60% का स्टेक है एंड 40% कंपनी यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स की। एंड क्योंकि दो साल से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है इसलिए कह पाना बहुत मुश्किल है कि अभी करंटली शेयर होल्डिंग पैटर्न्स कैसे हैं। अभी फिलहाल जहां तक मुझे लगता है तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स एवरेज ही हैं। आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है Evans electric limited and कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 542668। एंड वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर में कंपनी का ऑफिशियल लेटर देख सकते हो, जहां पे कंपनी ने क्लियरली मेंशन किया है कि उन्होंने यहाँ पे Stock Bonus Announce किया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट कंपनी ने अभी तक Announce नहीं करी है। तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino Media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.